नमस्कार, मैं हूं राजमोहन तिवारी, आप देख रहे हैं Bihari news. बिहार में होने वाले उपचुनाव के लिए अब प्रचार बंद हो चुके हैं, क्योंकि महाराष्ट्र और हरियाणा विधानसभा चुनाव के साथ होने वाले बिहार का यह उपचुनाव 21 अक्टूबर यानी कल होने जा रहा है। चुनाव की घोषणा के बाद से ही बिहार के nda और महागठबंधन में हमें कई उठापटक देखने को मिली, जिसमें cm नितीश कुमार पर बीजेपी के कुछ नेताओं द्वारा बाढ़ को लेकर छिटाकसी करना हो या पटना के गांधी मैदान में आयोजित विजयादशमी महोत्सव में बीजेपी के किसी भी नेता का शामिल न होना हो, ये सभी घटनाएं राजनीतिक विश्लेषकों के साथ ही जनता को भी काफी असमंजस की स्थिति में डाल रही थी। परंतु 2 दिन पहले आए अमित शाह के एक बयान कि बीजेपी 2020 विधानसभा चुनाव cm नितीश कुमार के नेतृत्व में ही लड़ेगी ने कई अफवाहों को खत्म कर दिया और यह बयान किसी के लिए सबसे ज्यादा राहत भरी थी तो वह शायद नीतीश कुमार ही थे। अब बात करते हैं महागठबंधन की। राजद के एक तरफा फैसले से नाराज महागठबंधन के दो दल जीतन राम मांझी की हम और मुकेश कुमार सहनी की वीआईपी ने राजद के विरोध में दो जगहों नाथनगर और सिमरी बख्तियारपुर सीट पर अपने प्रत्याशियों को उतारा है। इनके बीच में अब तक तो कोई समझौता नहीं हो पाया है, साथ ही चुनावी मैदान में इनके बीच काफी गहमा-गहमी भी देखने को मिली। अब चुनाव या मतगणना बाद समझौते की कोई संभावना बनती है या नहीं, इस पर हम बाद में कभी चर्चा करेंगे। फिलहाल हम उस विधानसभा Belhar सीट की बात कर लेते हैं जिस पर हमने विस्तार से चर्चा नहीं की है। यह Belhar vidhansabha सीट जेडीयू विधायक girdhari yadav के सांसद बन जाने की वजह से खाली हुई है। Belhar vidhansabha सीट बांका जिला एवं संसदीय क्षेत्र में आता है। इस सीट पर 2005 से ही जेडीयू के उम्मीदवार जीतते आ रहे हैं। nda के जेडीयू से Laldhari Yadav यहां उम्मीदवार हैं, जो कि यहां के पूर्व विधायक और वर्तमान सांसद girdhari yadav के छोटे भाई हैं। महागठबंधन से आरजेडी ने पूर्व विधायक रामदेव यादव को उम्मीदवार बनाया है। वो आखिरी बार सन 2000 में यहाँ जीते थे। वह 2005 के फरवरी विधानसभा भी जीते थे, पर किसी भी दल को बहुमत न होने पर अक्टूबर में हुए दोबारा चुनाव में जेडीयू के जनार्दन मांझी से हार गए थे। 2010 में भी वे यहाँ चुनाव लड़े, मगर फिर जेडीयू के उम्मीदवार girdhari yadav से हारे। 2015 विधानसभा चुनाव की परिस्थितियां और रणनीतियां पूरी तरह अलग थी। अब तक एक दूसरे के खिलाफ रही जेडीयू और आरजेडी ने एक साथ चुनाव लड़ा और ये सीट 2015 विधानसभा में भी जेडीयू के पास ही रही एवं एक बार फिर से girdhari yadav यहां से विधायक चुने गए। उन्होंने nda के बीजेपी के उम्मीदवार Manoj yadav को 16,191 वोटों से हराया। 2017 में जेडीयू महागठबंधन छोड़ nda में वापस आ चुकी है और उन्होंने 2019 लोकसभा चुनाव में महागठबंधन का सुपड़ा साफ कर दिया और उन्हें उम्मीद है कि वह इस उपचुनाव में भी बड़े अंतर से जीतेंगे। अगर देखा जाए तो यहाँ लड़ाई तो जेडीयू और आरजेडी में ही है, मगर जेडीयू यहाँ हमेशा से ही मजबूत होती गई है। परंतु देखना होगा कि 2015 में महागठबंधन के नाम पर वोट देने वाली जनता इस बार जेडीयू को ही चुनती है या फिर किसी और को। उपचुनाव को हमेशा से ही सरकार के कामकाज से जोड़कर देखा जाता है और माना जाता है कि ये सत्ता पक्ष पर जनता का रेफरेंडम है कि सरकार सही से काम कर रही है कि नहीं।
परंतु अगर मान लीजिए वो सभी उपचुनाव हार भी जाती है और उसके पास बहुमत है तो भी उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। यह हमारी लोकतंत्र की विशेषता है, अच्छी है कि बुरी, ये एक अलग बहस का मुद्दा है। Belhar vidhansabha में 3 लाख से भी ज़्यादा वोटर हैं, जिसमें लगभग 16% एससी और एसटी हैं। पिछड़े वर्ग की संख्या यहाँ सर्वाधिक है, जो कि किसी भी दल को जीतने में निर्णायक भूमिका निभाएगा। हालांकि उपचुनावों में यह भी देखा गया है कि लोगों की दिलचस्पी इसमें काफ़ी कम होती है और वोटिंग प्रतिशत काफ़ी कम रहता है। अब ये देखना होगा कि किसके समर्थक घरों पर ही रहते हैं और कौन अपने समर्थकों को पोलिंग बूथ तक लाता है। अगर सभी तरहों से देखें तो nda की बढ़त बनती दिख रही है और इसका एक कारण महागठबंधन में मौजूद दलों का आपसी बिखराव भी है। परंतु ध्यान देने योग्य यह है कि यहाँ के चुनाव को जो मुद्दा प्रभावित करता दिख रहा है उसमें एंटी इनकम्बेंसी तो एक फैक्टर है ही, साथ ही बालू की महंगाई भी एक प्रमुख मुद्दा है। और Laldhari Yadav को टिकट दिए जाने से जेडीयू के ही काफ़ी कार्यकर्ता नाराज दिख रहे हैं। उनका मानना है कि नीतीश कुमार परिवारवाद के हमेशा विरोध करते आए हैं, परंतु यहाँ पर सांसद girdhari yadav के भाई को ही टिकट देकर अपने ही सिद्धांतों को उन्होंने तिलांजलि दे दी है। इस वजह से पार्टी कार्यकर्ताओं के उत्साह में थोड़ी कमी साफ दिख रही है। और यकीन मानिए, अगर जमीनी स्तर पर ये सभी मुद्दे सही साबित हो गए तो राजद इस सीट पर लंबे अरसे बाद जीतते हुए भी दिख सकती है। फाइनल परिणाम तो 24 अक्टूबर को ही मालूम पड़ेगा, जब मतगणना खत्म होगी। दोस्तों, आप देख रहे थे Bihari news. अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल Bihari news को सब्सक्राइब करें। किसी भी अपडेट को तुरंत पाने के लिए बेल आइकॉन को प्रेस करें। धन्यवाद।